दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत मंगलवार को आईपीएल 2024 के लिए होने वाली नीलामी के दौरान टीम प्रबंधन के साथ मौजूद रहेंगे। पंत का कहना है कि नीलामी में बैठने का उन्हें कोई अब अनुभव नहीं है, लेकिन इसे लेकर वो काफी ज्यादा उत्सुक हैं। पंत ने नीलामी से पहले कहा था कि पहले की तुलना में मैं काफी अच्छा महसूस कर रहा हूं। मैं 100 प्रतिशत स्वस्थ होने के लिए अभी भी रिकवर कर रहा हूं। उम्मीद है कि अगले कुछ महीनों में वापसी जरूर करूंगा। नीलामी के उत्सुक तो मैं हूं ही, क्योंकि नीलामी में बैठने का मुझे कोई अनुभव नहीं है और मेरे लिए ये सब कुछ नया है। उनका कहना है कि मेरे लिए पिछले कुछ महीने काफी कठिन रहे, लेकिन इस दौरान प्रशंसकों का काफी प्यार मिला। जब आप चोटिल होने के लिए कारण कठिन समय में गुजर रहे होते हैं और उस दौरान आपको अपने फैंस का, बहुत आसपास के लोगों का साथ मिलता है, सपोर्ट मिलता है, तो वो मेंटली तौर पर काफी मायने रखता है। अपने जमाने के दिग्गज भारतीय बल्लेबाज सुनील गावस्कर का मानना है कि मुंबई इंडियंस के नवयुक्त कप्तान हार्दिक पांड्या इस टीम में नई सोच लेकर आएंगे, क्योंकि रोहित थके हुए नजर आ रहे थे और पिछले कुछ वर्षों से उन्होंने बल्लेबाजी में पर्याप्त योगदान नहीं दिया। उनका कहना है कि हार्दिक पांड्या कप्तानी में मामले में युवा खिलाड़ियां हैं जो खुद को साबित कर चुका है। वो टीम में नए सोच से जुड़कर आएगा और कुछ नया लेकर आएगा और हर किसी के अंदर से अच्छाई और निकालेगा और एकदम शार्प होकर आएगा।